Hi everyone, welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं बात करूंगी एक इंटरनेशनल ब्रांड के हाइड्रेटिंग क्लेंजर के बारे में जो इंडियन मार्केट में काफ़ी पॉपुलर है, फेमस है। और मैं बात कर रही हूँ CeraVe skin care brand की। ये ब्रांड हाल ही में लॉन्च हुआ है India में और इसके प्रोडक्ट्स आपको नायका पे मिलते हैं। मैंने भी इसके कुछ प्रोडक्ट्स परचेज़ किए हैं जिसमें मैं आपके साथ आज इसके क्लेंज़र का रिव्यू शेयर कर रही हूँ। इस प्रोडक्ट के बारे में जानने से पहले बात करते हैं CeraVe ब्रांड के बारे में। CeraVe ब्रांड के बारे में अगर बात करें तो ये एक यूएस का most popular skin care brand है और इसे डर्मेटोलॉजिस्ट के एक ग्रुप ने मिलकर बनाया है। इस ब्रांड के प्रोडक्ट्स वर्ल्ड वाइड काफ़ी पॉपुलर हैं। इसका एक रीज़न ये है कि ये प्रोडक्ट सारे डर्मेटोलॉजिस्ट ने ही बनाए हैं, इसलिए ये आपकी स्किन के लिए बिल्कुल सेफ़ हैं और इफ़ेक्टिव हैं आपकी स्किन प्रॉब्लम्स को ट्रीट करने में। CeraVe के सारे प्रोडक्ट्स में आपको एक इंग्रेडिएंट कॉमन मिलेगा और वो है तीन टाइप के एसेंशियल सेरामाइड्स। आपको सारे प्रोडक्ट्स में ये सेरामाइड्स मिलेंगे। ये सारे प्रोडक्ट्स सेरामाइड बेस्ड हैं। ये सेरामाइड क्या करता है, ये आपकी स्किन से ड्राइनेस को कंट्रोल करता है, स्किन को मॉइस्चर प्रोवाइड करता है, स्किन के बैरियर को वीक होने से बचाता है। बैरियर जब आपका स्ट्रॉन्ग रहता है तो एक्ने एंड ब्रेकआउट्स के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। यही सारी क्वालिटीज़ आपको इस फेस वॉश में भी मिलेंगी। इसमें भी आपको तीन टाइप के सेरामाइड्स मिलेंगे। ये सेरामाइड्स आपके skin barrier पे काम करते हैं, आपकी स्किन को मॉइस्चर करेंगे, ड्राई होने से बचाएंगे। जब आपकी स्किन का बैरियर स्ट्रॉन्ग रहता है तो स्किन हेल्दी रहती है और ग्लो करती है। सेरामाइड्स के अलावा इस क्लेंजर में है हाइलुरोनिक एसिड। हाइलुरोनिक एसिड का काम होता है हमारी स्किन को प्रॉपर हाइड्रेशन प्रोवाइड करना और ड्राइनेस से बचाना। इसके अलावा इस क्लेंजर में एक और यूनिक बात है जो अभी तक पर्सनली मैंने किसी क्लेंजर में नहीं देखी है, वो है इस क्लेंजर की एम वी ई टेक्नोलॉजी। इस एम वी ई टेक्नोलॉजी की हेल्प से आपकी स्किन को पूरे 24 आवर्स तक हाइड्रेशन एंड मॉइस्चराइजेशन मिलता रहता है। एज अ रिजल्ट आपकी स्किन ड्राई एंड डिहाइड्रेटेड नहीं लगती। अब अगर आपकी स्किन का बैरियर प्रोटेक्टेड रहेगा और आपकी स्किन लंबे टाइम तक हाइड्रेटेड रहेगी तो वो अपने आप नेचुरली ग्लो भी करेगी। पैकेजिंग इस प्रोडक्ट की काफ़ी सिंपल एंड प्रीमियम है। ये क्लेंजर आता है प्लास्टिक बॉटल में पंप पैकेजिंग के साथ। ये सुपर हैंडी है, आप इसको इजीली लेकर कहीं भी कैरी कर सकते हैं और इसका प्राइस है थ्री हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़। इसकी पैकेजिंग पे ही दिया है कि ये क्लेंजर फ्रेगरेंस फ्री है, हाइपो एलर्जेनिक है, यानी कि अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है तो ये उस पर भी सूट करेगा, उसे इरिटेट नहीं करेगा। इसके अलावा ये नॉन कमीडोजेनिक भी है।
आपके फेस पे अगर पोर्स हैं तो वो क्लॉग नहीं होंगे इसे यूज़ करने से। ये पैराबिन फ्री है एंड डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है। टेक्सचर इस क्लेंजर का बिल्कुल लोशन लाइक कंसिस्टेंसी के जैसा है। ये बहुत स्मूथली स्किन पे ग्लाइड हो जाता है। क्रीम फॉर्म में है इसलिए आपकी स्किन को मॉइस्चराइजर वाला इफेक्ट भी देता है। ये बहुत लाइट वेट है। जब आप इसे अप्लाई करेंगे तो आपको लगेगा कि आप अपने फेस पे मॉइस्चराइजर या फिर लोशन अप्लाई कर रहे हैं। ये बहुत जेंटल है और नॉन ड्राइंग फॉर्मूला के साथ आता है। ये एक नॉन फोमिंग क्लेंजर है, इसलिए जब आप इसे अप्लाई करेंगे तो ये फोम या फिर लेदर क्रिएट नहीं करता है, लेकिन आपकी स्किन को बहुत अच्छे तरीके से ये क्लीन कर देता है। स्किन बेनिफिट्स की बात करें तो ये क्लेंजर सूट करता है dry to very dry skin को, इसलिए अगर आपकी ड्राई स्किन है तो ये आपके स्किन को अच्छे से क्लीन करेगा, उसे हाइड्रेटेड रखेगा, प्लस आपके बैरियर को डिस्टर्ब नहीं करेगा। ड्राई स्किन के अलावा ये क्लिनजर सेंसिटिव स्किन के लिए भी परफेक्टली सूटेबल है। इवन मैंने इसे अपनी ऑयली स्किन पे भी अप्लाई किया था। विंटर के टाइम पे मेरी स्किन ड्राई हो गई थी, इसलिए मैंने इसे अपनी स्किन पे अप्लाई किया था और इसने मेरी स्किन को भी बहुत अच्छे से क्लीन किया, हाइड्रेटेड रखा। इस टाइप के मॉइस्चराइजिंग फेस वॉश को लगाने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट होता है नॉर्मल फेस वॉश के कंपैरिजन में। तो इसे अप्लाई करने के लिए आपको अपना फेस वेट करना है और डिज़ायर्ड अमाउंट जितना आपको चाहिए उतना फेस क्लीन करने के लिए वो लेना है। मैं इसे अपने गीले फेस पे अप्लाई कर रही हूँ। अब यहाँ पे आपको इसमें वाटर मिक्स नहीं करना है और डायरेक्टली इससे अपने फेस पे जेंटली मसाज करनी है। 60 सेकेंड रूल आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं फेस को अच्छे से क्लीन करने के लिए। मुझे इसका रिच हाइड्रेटिंग टेक्सचर बहुत अच्छा लगा। ये आपके फेस की स्किन के लिए बहुत लाइट एंड सॉफ्ट है, स्किन के लिए बिल्कुल भी हार्श नहीं है। और सेरामाइड्स एंड हाइलुरोनिक एसिड के साथ में होने की वजह से आपकी स्किन का टेक्सचर भी इम्प्रूव होता है। ड्राई एंड सेंसिटिव स्किन के लिए ये क्लींजर एक बेस्ट ऑप्शन है और अगर आपकी एज 40 प्लस है तो भी ये एक बहुत अच्छा क्लींजर है आपकी स्किन के लिए। प्लस इस फेस वॉश को आपको हर सीज़न में चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, वेदर चेंज होने की वजह से आप इसे हर मौसम में यूज़ कर सकते हैं। मुझे पर्सनली ये क्लेंज़र बहुत पसंद आया। इसका फॉर्मूला बहुत अच्छा है, इसका टेक्सचर बहुत अच्छा है, ये नॉन ड्राइंग है, बहुत हाइड्रेटिंग है स्किन के लिए। इसलिए अगर आप एक gentle hydrating face wash use करना चाहते हैं, ट्राई करना चाहते हैं, तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं।
अगर आपकी स्किन ड्राई है, सेंसिटिव है या फिर फ्लेकी है तो आपको इस टाइप के हाइड्रेटिंग क्लेंजर का ही यूज़ करना चाहिए अपनी स्किन को हाइड्रेटेड एंड मॉइस्चराइज रखने के लिए। ये आपकी स्किन ड्राइनेस की प्रॉब्लम को काफ़ी हद तक कंट्रोल कर लेते हैं। तो गाइज़ ये था CeraVe के हाइड्रेटिंग क्लेंजर का एक डिटेल रिव्यू। अगर आप इस ब्रांड के और भी प्रोडक्ट्स का डिटेल रिव्यू देखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें, मैं आपके साथ वीडियो ज़रूर शेयर करूँगी। तो चलिए अब इस वीडियो को रैप अप करते हैं और मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए bye bye, take care, stay safe, stay happy and stay beautiful.